श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, माँ Laxmi को धन की देवी कहा जाता है और ये भी कहा जाता है कि जहाँ पर और जिस व्यक्ति के ऊपर माता Laxmi का आशीर्वाद हो जाए या फिर जिस घर में माता Laxmi का आगमन हो जाए या जहाँ पर माता Laxmi स्थायी रूप से रह जाए तो उस घर में कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती है। वह घर सर्वगुण संपन्न हो जाता है। माता Laxmi का आशीर्वाद पूर्ण रूप से उस घर को मिलने लगता है तो उस घर में हमेशा सुख समृद्धि भी बनी रहती है, साथ ही धन का वैभव भी बना रहता है। ऐसे में दोस्तों कई बार कहते हैं कि किसी व्यक्ति के पास बिल्कुल पैसा नहीं आता है और पैसा आता है तो रुकता नहीं है, अनावश्यक धन बहुत ज़्यादा खर्च होता है और घर में कंगाली गरीबी आने लगती है, दरिद्रता आने लगती है और दुर्भाग्य का साथ मिलने लगता है। ऐसे में दोस्तों आज हम आप सभी दर्शकों को जो उपाय बताने वाले हैं, ये उपाय शुक्र को मजबूत करता है। दोस्तों व्यक्ति की जो कुंडली होती है, व्यक्ति जो कुंडली के ग्रह होते हैं, उनमें शुक्र का मजबूत होना बहुत ही ज़रूरी होता है। कहते हैं कि जिस व्यक्ति की कुंडली में शुक्र मजबूत होता है उस व्यक्ति के सब कार्य संपन्न होते हैं, सभी कार्यों में सफलता प्राप्त होती है, धन का योग बनता है, अनावश्यक धन खर्च नहीं होता है और उसे दुर्भाग्य का साथ प्राप्त नहीं होता है। इसलिए कुंडली में शुक्र का मजबूत होना बेहद ज़रूरी माना जाता है। अब दोस्तों आज हम बात करेंगे शुक्रवार के इस उपाय के बारे में, जिसे आप सभी को करना है, किस प्रकार से और किस तरह से करना है, वह संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करें। हर बार की तरह कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें। तो दोस्तों किस प्रकार से इस उपाय को करना है अब वह सुन लीजिए। अगर आपके घर में बिल्कुल धन नहीं आता है, धन आवश्यक खर्च होता है, पैसा बिल्कुल नहीं रुकता है, हमेशा आपके घर में किसी न किसी प्रकार की लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, तो ऐसे में आज शुक्रवार की शाम आप लोग ज़्यादा कुछ नहीं, मात्र अगर आपके घर में तुलसी का पौधा है तो आप लोगों को उस तुलसी के पौधे के निकट जाना है और वहाँ पर जाकर आप लोगों को उस तुलसी के पौधे के पास बैठ जाना है और आप लोगों को आपके घर में अगर धनिया हो तो धनिया आप लोगों को ले जाना है, साबुत धनिया, और फिर आप लोगों को उस तुलसी के पौधे के सामने बैठकर और माता Laxmi का स्मरण करना है। माता Laxmi का अगर कोई भी आपको मंत्र आता है उसका आपको स्मरण करना है और फिर आप लोगों को एक धनिया का जो दाना होता है, धनिया का दाना आप लोगों को लेना है। उसे आप धनिया के दाने को आप लोगों को अपने सीधे हाथ में लेकर और माता Laxmi का स्मरण करते हुए आप लोगों को अपने जीभ के अग्रभाग पे रखना है और उसे चबाना है और उसके बाद में आप लोगों को आपकी जो भी मनोकामना है उसे बोल देना है। दोस्तों धनिया जो होता है माता Laxmi का प्रतीक होता है और फिर आप लोगों को एक धनिया अपनी मनोकामना बोलते हुए तुलसी की जड़ में गाड़ देना है और आप लोगों को इतना सा कार्य कर देना है। इससे दोस्तों धन का योग बनता है, माता Laxmi भी प्रसन्न होती है, प्रत्येक कार्य में सफलता प्राप्त होती है और इस कार्य को करना बेहद शुभ माना जाता है। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को यह वीडियो पसंद आई होगी। तो एक लाइक तो बनता है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।